हमारे यहाँ गुजरात में होली पे खजूर को प्रसाद की तरह खाया जाता है और इससे पूजा भी होती है। बाकी स्टेट में कैसे पूजा होती है और क्या होता है वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन हमारा मुझे पता है कि गुजरात में तो लगभग ऑलमोस्ट सबके घर पे खजूर तो होंगे ही। तो जिसके पास खजूर नहीं है वो मार्केट से ले आइए और ये रेसिपी ज़रूर एक बार तो ट्राई करिए। तो खजूर मेरे पास इतनी सारी बच गई थी तो मैंने सोचा चलो कुछ बनाते हैं, ऐसा बनाएँगे कि सब खाएँगे, बच्चे भी खाएँगे और बड़े भी खाएँगे। बच्चे नहीं खाते इसीलिए खास तो बच्चे के लिए इतनी मेहनत करनी पड़ती है। इसके लिए मैंने क्या किया है, पहले लिया है खजूर और उसको चाकू से बीच में से कट लगा के उसका जो सीड आता है ना वो निकाल दिया है सब में से। और ये मैंने लिया था रोस्टेड आलमंड। आलमंड को मैंने थोड़ा सा घी में रोस्ट कर लिया और थोड़ा सा नमक डाला ऊपर से, क्योंकि स्वीट और सॉल्टी दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब हम ये जो खजूर के बीच में जो जगह हो गई थी, सीड निकाल लिया था, तो उसके अंदर मैंने ये आलमंड भर दिया है और उसको अच्छे से सील कर दिया है। और उसके बाद मैंने लिया है ये डार्क chocolate. आप मिल्क chocolate या कोई भी chocolate ले सकते हो, लेकिन डार्क chocolate है ना हेल्दी होता है बाकी chocolate की कंपैरिजन में। तो मैंने डार्क chocolate लिया है, उसको मेल्ट कर दिया और एक एक करके सारे खजूर को उसमें डिप करके उसको एक बटर पेपर पे निकाल लिया है। और उसके ऊपर डाला है थोड़ा सा ये chocolate स्प्रिंकल, क्योंकि देखने में अच्छा लगे। तो बस सब खजूर हमें ऐसे ही बना लेना है, कोट कर लेना है chocolate से और ऊपर से स्प्रिंकल डाल देना है। तो देखो ये हमारे खजूर, चॉकलेटी खजूर बन के रेडी हो चुके हैं। बस दो मिनट लगते हैं इसको बनाने में और उसको थोड़ी देर फ्रिज में रख देना है सेट होने के लिए। और सेट होने के बाद ये हमारी chocolate खजूर एकदम नहीं, khajoor chocolate एकदम रेडी है। तो खाने में भी टेस्टी है और हेल्दी भी है, क्योंकि खजूर है, खजूर तो हेल्दी होती ही है। तो इसी बहाने घर में सब बच्चे बड़े सब ही इसको एंजॉय करेंगे और मस्त मज़े से खाएँगे। chocolate सेट होके रेडी हो चुकी है, तो इसको बीच में से कट करके देखते हैं कैसा रहता है। तो देखो बीच में से मस्त आलमंड दिख रहा है और खाने में एकदम मस्त क्रंची लग रहा है बीच में से और आजू बाजू में से एकदम सॉफ्ट। तो ये देखो chocolate हमारी बन के रेडी हो चुकी है। आज थोड़ा सा मैंने है ना प्लेट भी डेकोरेट कर दिया है, क्योंकि बस ऐसे ही मन हो गया <laughs> डेकोरेट करने का। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइए। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक भी कीजिए एंड चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।